अग्मीपत पर तीनों सेनाओं का साज़ा बयान कहा मौजुदा जमानों से ज्यादा अग्मी वीरू की सेलरी भत्ते साल में 30 दिन चुट्टिया कैंटिन और मेटिकल सुविधा के साथ साथ एक करूर बीमा के हकदार अग्मीपत इस्टीम के खिलाव कॉंग्रिस का अदिली के जंतर मंतर पर सत्या ग्रह हरिवंच राय बच्चन की कविता से किया वार तेजस्वी यादव ने सरकार पर दागे 20 सवाज अग्मीपत के विरोध में अजापुर में कॉंग्रिस की तरंगा यात्रा सीम कहलोत ने केंदर पर किया प्रहार का ये योजना युवाओं के हित में नहीं केंदर जल्द योजना को करे विड्रो पीसी सी चीफ सहित कई मंतरी रहे मौजूद वांच राजियों में आगजनी हिंसा की साज़िश के मिले मोबाइल वाले सबूत चात्रों को भढ़काने के आरोप में घिरे कई कोचिंग सेंटर बिहार में अब तक 728 उपद्रवी ग्रफतार आग लगने की खबर के बाद पटना एरपोर्ट पर स्पाइस जेट के विमान के इमर्जन्सी लेंडिंग दिल्ली से उडान भरने के फॉरण बाद उतारा गया जहाज सभी 185 आत्री स्रक्षिर विमानाद से पर DGCA का बयान जहाज में इंचन से एक पक्षी टकराने से लगी आग, क्रू मेंबर्स थे अंजान, नीचे से लोगों ने आग देख कर भी जान कारी बाडमेर के बालोत्रा में एसीबी की बड़ी कारवाई अधिशासी अभियंता एक लाग के रिश्वत लेते के रफ्तार बिल पास करानी के एवज में मांगी थी दो लाख रुपे की घूल पताबगर में फूट पॉइजनिंग से दो की मौत, पांच बिमार, खाना खाने के बाद उल्टी दस्त और जी घपराने की शिकायत थी चार बच्चों की हालत गंभीर जिला अस्पताल में लाज जारी हल्मानगर जंक्शन से किद्नाप की वक्का चार दिन बाद भी नहीं लगा सुराग, चार दिन से ठाने के बाहर बैठे परिजन, लव मेरिस को लेकर युवती के नाराज थे परिजन बरत्पुर पुलिस की गिरफ्त में 24 साल से फरार अंतर राजिय जकैत 22 दिन लगातार पीछा कर रही थी डियस्टी, फिरोजाबाद ने यमना की खादरों से जकैत को दबोचा